मैं हूँ अन्नपुर्णा और आपका स्वागत है मेरे केचन में आज मैं बनाने वाली हूँ सबका फेवरेट मोस्ट पॉपुलर रसमलाई जो बहुती सॉफ्ट है बहुती डिलिशियस है अब देख सकते यह कितना जादा सॉफ्ट है तो ऐसे टेस्टी सॉफ्ट रसमलाई के लिए मैंने लिया है गाय का दूद्ध दोनों मिलके यह दो लीटर है और एक कप शक्कर है कुछ ड्राइफ रोट है उसमें काजू बादाम पीस्ता और यहीं इलाइची केसर उसके अलावा कुछ यल्लो फूट कलर है कॉण फ्लॉर एक स्पून है निम्बू और यह है विनगर दोनों में से आप कोई एक चीज इस्तमाल करना दूद फाडने के लिए अब सबसे पहले मैं रखूंगी छेना बनाने और रबड़ी ब यहादा रिटल से थोड़ा सा जादा है दोनों मिलके दो लिटर है और गाय का दूद है अब मैंने लिया एक कटोरी इसमें मैं डाल रही हूँ वेनेगर आप चाहो तो निम्बू का बे इस्तमाल कर सकते हो मैंने दो स्पून वेनेगर लिया है अब इसमें दो स्पून मैं पाने मिक्स कर रही हूँ अगर आप निम्बू भी यूश कर रहोगी तो डारेक्ट नहीं डालना उसमें पहले एक स्पून या दो स्पून पानी डालके मिक्स करके उसके बाद इसे दूद में डालना अब मैं इसको मिक्स कर रही हूँ दूद में थोड़ा-थोड़ा करके बनके रेडी है, छेना बनाते समय हमें सावधानी से बनाना, अगर हमारा छेना अच्छे से नहीं बना, तो रसमलाई हाट बनेगा, अब दूद फट गया है, दूद का पानी ऊपर है, छेना नीचे है, अब यहाँ पर हमारा प्रोसेजर थोड़ा स्पीड करना है, मैंने रख आइस क्यूब भी डाल सकते हो, अब मैं इसको अच्छे से प्रेस कर रहे है, प्रेस करके इसका पूरा जो फटने के बाद जो रहता है, पानी, फटावा दूद का, उसको मैंने नीचे बावल में लिया, इसका मैं यह तो रोटी बनाऊंगी, यह सबजे में इसको मैं यह ए हाँको एक जगा हैंक करूंगे, पहले दबा के इसका पूरा पानी निकाल रहे हूँ, निकाल के मैं इसे बांध के हांक कर रख दिया है, अब मैं रखा एक पैन और रबडी वाले दूद में मैंने डाला है, थोड़ा से शकर है, कब शकर मैंने लिया उसमेंसे थोड़ा सा रबडी में डाला है बाकी का मैं बना रही हूँ शुगर सिरप चासनी इसमें मैं डाल रही हूँ तीन साड़े तीन कब पानी डाल के मैं इसे चासनी नहीं बनाऊंगी स्रिफ मैं इसे पिगलाऊंगी रबडी को भी हमें बिश बिश में चलाना है ताकि वो नीचे लगे नही रबडी आलमोस्ट पक गई है इसको हमें बहुत ज़्यादा गाड़ी रबडी नहीं बनानी है अगर हम बहुत ज़्यादा गाड़ी बनाएंगे तो रस्मलाई उसे सोखेगा नहीं अब मैंने डालाा केसर केसर डालके मैं सारे ड्राइफृ्ट्स को बारे काटके आघ काटके उसमें डाली हूँ डालके मैं निकल जाएगा अब यहां पर हमें इसे जितना ज्यादा हम लोग सॉफ्ट इसको गूतेंगे हमारे रसमलाई उतनी ज्यादा सॉफ्ट बनेगी इसे हमें एक दम प्रेस करते हुए दबाते हुए अच्छे से सॉफ्ट आटा बनाना इसमें मैंने एक स्पून कॉनफ़र डाला साप में यहां एक दम आठा रसगुला पनाना निए क्लिए प्रेस करते हैए प्रेस करणे क्रैक नहीं होरा है हमारा अठा रbu कर डन नहीं होση नहीं है आप मैं इसके बना रही हूं गोले, आपको जिस साइस के बनाने रसमले चाहिए उस साइस के बना लेना, क्योंकि आप जो भी साइस बनाओगी वो उससे दुगना हो जाएगा, आप सिरफ बॉल हो रहा है, इसमें मैं एक एक रसगुले का गोला डाल रही हूं, यह डालते समय ग्यास का फ्लेम हाई होना है, और यह कंटिनुरसली बॉल होते रहना है, एक एक डालना है, और सारा मतलब जितना इसमें आता है, उतना ही डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि यह फुल के दुगना हो जाता है, अभी मैंने ढखके 2-3 मिनिट तक पकाया आप देख सकते है, दो-3 मिनिट में यह फुल के दुगना हो गया है, अब यह बहुत ज़्यादा नाजू के, इसको मैं हलके से टर्न कर रहे हूँ, टर्न करके, अब मैं इसको मीडियम फ्लेम पे, नहीं यह यहाँ पर ग्यास का फ्लेम स्लो होना है, नहीं हाई होना है, डा प्रेस करें, वो थोड़ा सा कट गया, दिखने ही पा रहा था, मैंने इनको दबा कि इसका पूरा चास से निकाला, आप देख सकते हैं, इसका सिरप निकल गया, और यह बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, अब मैं इसके पर डाल रही हूँ, रबडी, रबडी डाल के, इसे मै 8 घंटे के लिए रख दूँगी, 8 घंटे के लिए रख दूँगी, फिर उसके बाद मैं इसे चिल होने के लिए फ्रिज में रख दूँगी, यह बहुती टेस्टी है, पर बनाते समय कुछ चीजों का ध्यान रखना है, तो हमारी रसमलाई एकदम मार्केट जैसे बनेगी, बहुती जादा टेस्टी और बहुती जादा सॉफ्ट, अभी मैं इसे डाला, 8 घंटे बात में आपको दिखाऊंगी, जो रसगुले है, रसमलाई को सोक के एकदम सॉफ्ट और दुगने हो चुके रहेंगे, अब 8 घंटे हो गए है, उसके अलावा मैंने एक घंटा इसे ठ होने के रख दिया था, हमारे बहुती टेस्टी डिलिशिस रसमलाई बनके रेडी है, आप भी से बनाईए, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें, थैंक यू